विशाक महा की परम पुन्य डाई कठा सुनने से मिलेगा भगवान स्री लक्ष्मी नारायन का भरपूर आशिरवाद होगी सारी मनों कामनाएं आपकी पूरी मित्रुग सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर्मिंद्र शास्त्री आज हम आपको वैशाक महा की कठा सुनाने जा रहे हैं धर्म ग्रंथों में बताया गया है कि चेत्र महा की पूर्णी मा से लगा कर वैशाक महा की पूर्णी मा तक एक महिना वैशाक मास कहलाता है और प्रत्येक दिन प्राता काल सुर्य उदय से पूर्व इस्तनान किया जाता है तथा इसकी कथा का श्रवन भी किया जाता है जो कोई भक्त जन यदी सुबह जल्दी इस्तनान नहीं कर पाते हैं तो केवल वेशाक महा की कथा स्रवन कर लेंगे तो उनके जन्म जन्मांतर के पाप नश्ट हो जाएंगे और उनके पुन्यों का उदय हो जाएगा और जब पुन्यों का उदय होगा तब उनके भाग्य का उदय हो जाएगा यदि आप किसी प्रकार से वेशाक इस्तनान जल्दी नहीं कर सकते हैं या और किसी प्रकार से आप पुन्य कर्म नहीं कर सकते हैं तो केवल और केवल आपको यह कथा भी सुनना चाहिए जैसे आपको परम पुन्य फल की प्राप्ति होगी जब आपका पुन्य दय होगा तो आपका भाग्य दय होगा और जब भाग्य दय होगा तो जीवन में सुक्ष, सांत्य और संब्रद्धी का आगमन होने लगेगा धर्म ग्रंथों में वेशाक महा को परम पुन्य दाई मीना कहा गया है और इसकी कथा अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं वेशाक माह की कथा में जो राजा महीरत की कथा बताई गई है उसमें बताया गया है कि सबसे पहले यमराज कहते हैं कि ब्रह्मन पूरु काल की बात है महीरत नाम से विख्यात एक राजा थे उन्हें अपने पूरु जन्म के पुन्यों के फल स्वरूप प्रचूर आईश्वारी और संपत्ती प्राप्त हुई थी परंतु राजा राज्य लक्ष्मी का सारा भार मंत्री पर रखकर स्वयम विशय भोग में आसक्त हो रहे थे वे न प्रजा की और द्रश्टी डालते थे और न धन की और धर्म और आर्थ का काम भी कभी नहीं देखते थे उनकी वानी तथा उनका मन कामिनियों की क्रीडा में ही आसक्त था राजा के पुरोहित का नाम कश्यप था जब राजा को विश्यों में रमते हुए बहुत दिन व्यतीत हो गए तब पुरोहित ने मन में विचार किया कि जो गुरू मोहवश राजा को अधर्म से नहीं रोकता वह भी उसके समान पाप का भागी होता है यदि समझाने पर भी राजा अपने पुरोहित के वचनों की अवेलना करता है तो पुरोहित निर्दोश हो जाता है उस दसा में राजा ही सारे दोसों का और पापों का भागी माना जाता है कश्यप केते हैं कि राजन मैं तुम्हारा गुरू हूँ अतह धर्म और अर्थ युक्त मेरे वचनों को सुनू राजा के लिए यही सबसे बड़ा धर्म है कि गुरू की आज्या में रहे गुरू की आज्या का आंशिक पालन भी राजाओं की आयू लक्ष्मी तथा सोख्य को बढ़ाने वाला है तुमने दान के द्वारा कभी ब्राम्वनों को तरप्त नहीं किया है भगवान स्री हरी विष्णू की आराधना नहीं की है कोई वरत नहीं किया है तपस्या तथा तीर्थ या त्राभी नहीं की है ए महराज कितने खेत की बात है कि तुमने काम के अधीन होकर कभी भगवान के नाम का अस्मरण नहीं किया है अबलाओं की संगत में पढ़कर विद्वानों की संगती नहीं की है जिसका मन इस्त्रियों ने हर लिया है उसे अपनी विद्या तपस्या त्याग नीती तथा विवेखशिल चित्त से क्या लाव हुआ है एक मात्र धर्म ही सबसे महान और स्रेष्ट है जो मृत्यू के बाद भी साथ जाता है शरीर के उपभोग में आनी वाली अन्य जितनी वस्तुएं हैं वे सब यहीं पर नश्ट हो जाती है धर्म की सहायता से ही मनुष दुर्गती से पार होता है हे राजेंद्र क्या तुम नहीं जानते हो मनुष्यों के जीवन का विलास जल के उत्ताल तरंगों के समान चंचल एवं अनित्य है जिनके लिए विनाई ही पगडी एवं मुकुठ है सत्य और धर्म ही कुंडल है तथा त्याग ही कंगन है उन्हें जड आभूशनों की क्या हो शकता है मनुष्य के निर्जीव शरीर को काट और धेले के समान प्रत्वी पर फेग उसके बंदु बांधों मुँ फेर करके चल देते हैं केवल धर्म ही उसके पीछे पीछे जाता है सब कुछ जा रहा है आयू प्रतिदिन ख्षीन हो रही है तथा यह जीवन भी लुप्त हो रहा है ऐसी अवस्था में भी तुम उटकर के भागते क्यों नहीं हो इस्त्री, पुत्र, आदी, कुटुम्ब, शरीर, तथा द्रव्य, संग्रह यह सब पराए है, अनित्य है, किन्तु पुन्य और पाप अपने है जब एक दिन सब कुछ छोड़ करके तुम्हें विवस्ता पुर्वक जाना ही है तो तुम अनर्थ में फसकर अपने धर्म का अनुष्थान क्यों नहीं करते हो मिरत्यू के बाद उस दुरगम पत पर अकेली कैसे जा सकोगे जहां न ठरने के लिए स्थान है, न खाने योग या अन्न है न पानी है, न राहा खर्च है, और न राहा बताने वाला कोई गुरु है यहां से प्रस्थान करने के बाद तुम्हारे पीछे कोई भी नहीं जाएगा केवल पाप और पुन्य जाते समय तुम्हारे पीछे पीछे जाएंगे अतह तुम आलस से छोड़ करके वेदो तथा स्पृतियों में बताए हुए देश और कुल के अनुरूप हित कारक कर्म का अनुस्थान करो धर्म मुलक सदाचार का सेवन करो धर्म और काम भी यदि धर्म से रहित हो तो उनका परित्याक कर देना चाहिए दिन रात इंद्रिय विजय रूपी योग का अनुस्थान करना चाहिए क्योंकि जितेंद्री राजा ही प्रजा को अपने वश में रख सकता है लक्ष्मी अत्यंत प्रगल्भ रमनी है और कटाक्ष के समान चंचली होती है वे नए रूपी गुन धारन करने से ही वह राजाओं के पास दीर्ग काल तक ठारती है जो अत्यंत कामी और घमन्डी है जिनका सारा कार्य बिना विचारे ही हो जाता है उन मूड चेता राजाओं की समपत्ती उनकी आयू के साथ नस्ट हो जाती है व्यसन और म्रत्यू इनसे व्यसन को ही कस्त दायक बताया गया है व्यसन में पड़े हुए राजा की अधोगती होती है जो व्यसन से दूर रेता है वह स्वर्ग लोग को चला जाता है व्यसन वद्धुख विशेस्तह काम से ही उत्पन होते हैं अतह काम का परित्याक करो पापों में भज जाने पर व्यभव एवं भोग स्थिर नहीं रेते हैं वे शीग्र ही नस्ट हो जाते हैं चलते रुकते जाकते और सोते समय भी जिसका चित विकार में संवलग्न नहीं रेता वह जीते जी म्रत्यु तुल लिमाना जाता है विद्वान पुर्ष विशय चिन्ता छोड़ करके समता पूर्ण इस्थिर एवं व्याभारिक युक्ती से परमार्थ का साधन करते हैं जीव का चित बैलक की भाती चपल होता है अतह उससे बलपूर्वक कार्य करवाना चाहिए ये राजन धर्म के तत्व दर्शी व्रध पुरुषो की बुद्धी का सहारा ले परा बुद्धी के दुआरा अपने कुपत गामी चित्त को वश में करना चाहिए लोकिक धर्म मित्र भाई बंधू हाथ पेरों का चलना देशांतर में जाना शरीर में कलेश उठाना तथा तीर्थ के लिए प्रयत्न करना आधी कोई भी परमपत प्राप्ती में सहायता नहीं कर सकते हैं केवल प्रमात्मा में मन लगा करके उनका जाप करने से ही उस पत्त की प्राप्ती होती है इसलिए हे राजन विद्वान पुरुष को उचिते की वह विश्यों में प्रबत हुए चित को रोकने के लिए यत्न करे रत्न से वह अवश्य ही वस्मे हो जाता है यदि मनुष्य मोह में पर जाए, स्वयम विचार करने में असमर्त हो जाए तो उसे विद्वान सुरदों के पास जाकर के प्रश्ण करना चाहिए वे पूछने पर यतोचित कर्तव्य का उपदेश देते हैं कल्यान की इच्छा रखने वाले को हर एक उपाई से काम और क्रोध का निग्रह करना चाहिए क्योंकि वे दोनों कल्यान का विघात करने के लिए उद्यत रहते हैं हे राजन काम बड़ा बलवान है वह शरीर के भीतर रहने वाला महान शत्रू है श्रे की अभिलासा रखने वाले पुरुष को उसके अधीन नहीं बोलना चाहिए अटह विदी पुर्वक पालन किया हुआ धर्म ही सबसे स्रेष्ट है इसलिए तुम धैर्य धारन करके धर्म का ही आचरन करो यह स्वास बड़ा चंचल है जीवन उसी के आधीन है ऐसी इस्थिती में भी कौन मनुष धर्म के आचरन में विलंब करेगा है राजन जो व्रद्धा वस्था को प्राप्त हो चुका है उसका चित भी इन निशिद्ध विशियों की और से नहीं हटता जाए यह कितने शोक की बात है प्रत्विनाथ इस काम के मोहों में पढ़कर तुम्हारी सारी उम्र व्यर्थ में व्यतीत हो गई है अब भी तो अपने हित साधनों में लग जाओ राजन तुम्हारे लिए सर्वोत्तम हित की बात में कहता हूँ क्योंकि मैं तुम्हारा पुरोहित हूँ और तुम्हारे भले बुरे कर्मों का भागी हूँ मुनिश्वरों ने ब्रह्म महत्या, सुरापान, चोरी, गुरुपत्नी गमन, आदी महापातक बताए गए है उनमें से मनुष्यों द्वारा वन, मन वानी और शरीर से किये हुए जो पाप है उन्हें वैशाक मास समाप्त कर देता है जैसे सूरी अंधिकार का नाश करता है वैसी प्रकार वैशाक मास पाप रूपी महान अंधिकार को सर्वधा नश्ट कर डालता है इसलिए तुम वैशाक मास की विधी के अनुष्ठान द्वारा होने वाले पुन्य के प्रभाव से जन्म भर के किये हुए घोर पापों का परित्याक करके इस संसार में महान सुखो को प्राप्त करता है और अंत समय में परमधाम को प्राप्त करता है इसलिए है राजन तुम भी इस वैशाक मास में प्रतिदिन प्रातह काल स्नान करके विधी पुर्वक भगवान स्री नारायन मदु सुधन की पुजा करो जिस प्रकार कूटने छाटने की क्रिया से चावल की भूसी छूट जाती है मांजने से तांबे की कालिक मीड जाती है उसी प्रकार शुप कर्म अनुष्ठान करने से पुरुष के अंतह करण का मल यने पाप धुल जाते हैं तब राजा बोले कि सोम्य सभाव वाले गुरुदेव आपने मुझे वह अम्रत पिलाया है जिसका आविर भाव समुद्र से नहीं हुआ है आपका वचन संसार रूपी रोग का निवारन तथा दुर व्यसनों से मुक्त करने वाला द्रव्य भिन ओशद है आपने क्रपा करके मुझे आज इस ओस्दी का पान कराया है ये विप्रवर सत पुरुषों का समागम मनुष्यों को हर्स प्रदान करने वाला है उनके पैप को दूर भगाने वाला तथा जरा मृत्यू का अपहरन करने वाली संजीवनी बूटी है इस प्रत्वी पर जो जो मनुरत दुरलब पाये गए हैं वे सब यहाँ साधू पुरुषों के संग से प्राप्त हो जाते हैं जो पैपो का अपहरन करने वाली सत्संग की गंगा में स्नान कर चुका है उसे दान, तीर्थ, सेवन, तपस्या तथा यग्य करने की क्या विशक्ता है ये प्रभो आज के पहले मेरे मन में जो जो भाव उठते थें वे सब केबल काम सुक के प्रती लोब उत्पन करने वाले थे परन्तु आज आपके दर्शन से तथा वचन सुनने से उनमें विप्रीद भाव आ गया है मूर्ख मनुष एक जन्म के सुक के लिए हजारों जन्म के सुक नश्ट करता है और विद्वान पुरुष का एक जन्म से हजारों जन्म बना लेते हैं हाई हाई कितने खेत की बात है कि मुझ मूर्ख ने अपने मन को सरा काम जनित रस के असा स्वादन सुख में ही फसाय रखने के कारण कभी कुछ भी आत्म कल्यान का कारिण नहीं किया है। अहो मेरा मन केसा मोह है जिससे मैंने इस्त्रियों के फेर में पढ़कर अपनी आत्मा को घोर विपत्ती में डाल दिया है। इस्ते इस्तह आपके चरणों की धूली से आज में पवित्र हो गया हूँ। वक्ताओं में श्रेष्ट अब आप मुझे वैशाक मास की संपूर्ण विधी विस्तार पूर्वक बताईए। कश्यप बोले हे राजन बुद्धिमान पूरुष को चाहिए कि वह बिना पूछे अथ्वा अन्याई पूर्वक पूछने पर भी किसी को उपदेश न दे। लोक में जानने हुए भी जडवत अन्जान की भांती आचरन करे। परन्तु विध्वान, शिश्यो, पुत्रो तथा शधालू पूर्वक उनके हित की बात क्रपा पूर्वक बिना पूछे भी बतानी चाहिए। राजन इस समय तुम्हेरा मन धर्म में इस्थित हुआ है, अटह तुम्हें वैशाक स्नान के उत्तम ब्रत का पालन कराऊंगा। उसके बाद पुरोहित कश्यप ने राजा महीरत से वैशाक मास में स्नान दान तथा पूजन कराया। शास्त्र में वैशाक इस्तनान के जैसी विधी उन्होंने देखी थी उसका पूरा-पूरा पालन करवाया। राजा महीरत ने भी गुरू की प्रेणा से उस समय विधी पूर्वक सब नियमों का पालन किया। तथा माधव मास का जो-जो विधान उन्होंने बताया वह सब आद़ पूर्वक सुना। उन रप स्रेष्ट ने प्रातायकाल इस्तनान करके भक्ति भाव के साथ पाध्य अर्ग दे करके श्री हरी नारायन का पूजन किया तथा उनको भोग लगाया। यमराज केते हैं कि ब्रम्भन तत पश्चात राजा के उपर काल की द्रश्ठी उस समय मेरे तथा भगवान विश्चु के दूद भी उन्हें लेने के लिए पहुंचते हैं। विश्चु दूदों ने ये राजा धर्मात्मा है यो कहकर मेरे सेवकों को डाटा और स्वयम राजा को विमान में बेठा करके वेकुंठ लोग को ले गए। पहीरत को नरक मार्ग के निकट से ले चलते जाते जाते राजा ने नरक में पकाये जाने के कारण घोर चितकार करने वाले नारकी जीवों का अंतर नात सुना। आप लोग सब बाते क्रपा करके मुझे बताने की क्रपा करे। भगवान विश्णु के दूद बोले जिन प्राणियों ने धर्म की मर्यादा का परित्याक किया है। जो पापाचारियवं पुन्य हीन है वे तामिस रादी भयंकर नरकों में डाले गए हैं। पापी मनुष्य प्राण त्याक के पस्चात यमलोक के मार्ग में आकर भयानत दुख को भोगते हैं। यम्राज के भयंकर दूत उन्हें इधर उधर घजीरते हैं और वे अंधकार में गिर पड़ते हैं। उनको आरी से चीरा जाता है तथा वे भूग प्यास से पीडित रहते हैं। पीव और रक्त की दुरगंद के कारण उन्हें बार बार मुर्चा आ जाती है। कहीं वो खोलते हुए तेल में तले जाते हैं। कहीं उन पर मूसलो की मार पड़ती है। कहीं तपाये हुए लोहे की शिलाएं उन्हें जो है डाल करके उन्हें उसके उपर डाला जाता है। कहीं वमन कहीं पीब कहीं रक्त उन्हें खाने को मिलता है। मुर्दो की दुरगंद से भड़े हुए करोडो नरक है। जहां शरपत्र बन है शिला पात के स्थान है जहां पापी शिलाओं पर पटके जाते हैं तथा जहां की समतल भूमी भी आग से तपी हुई होती है इसके सिवा गरम लोहे के खोलते हुए तेल के मेदा के तपे हुए स्थमब तथा खूट शालबली नाम के न रखे चुर्रे, काटे, कील और उग्र ज्वाला के कारण ख्षोब एवं भय उत्पन करने वाले बहुत से नरक है कहीं तपी हुई वेतरनी नदी है, कहीं पीप से भरेवे अने को कुंड है इन सब में प्रथक प्रथक पापियों को डाला जाता है कुछ नरक ऐसे हैं जो जंगल के रूप में हैं वहां के पत्ते तलवार की धार के समान तीखे हैं इसी से उन्हें असी पत्र वन कहते हैं वहां प्रवेश करते ही नर नारियों के शरीर कतने और कतने लग जाते हैं और छिलने लग जाते हैं कितने ही नरक घोर अंधकार तथा आग की लप्टो के कारण अच्चंत दारुन प्रतीत होते हैं इनमें बार-बार यातना भोगने के कारण पापी जीव नाना प्रकार के स्वरों में रोते हैं और विलाप करते हैं हे राजन इस प्रकार ये शास्त्र विरुद्ध कर्म करने वाले पापी जीव करहाते हुए नरक यातना का कस्ट भोग रहे हैं। उनी का यह क्रंदन हो रहा है सभी प्राणियों को अपने पूर्वकरत कर्मों को भोगना पड़ता है। पराई श्त्री का संग प्रसनता के लिए क्या जाता है किन्तू वास्तों में यह दुख ही देने वाला होता है। दो घड़ी तक किया हुआ विशय सुक का आस्वादन अनेक कलपों तक दुख देने वाला होता है। दुख देने वानों का नाम भी यदी सुना या उच्चारन किया जाए तो वह सुक का साधक होता है। तथा उसे छू कर चलने वाली वायू भी शरीर में लगने पर बड़ा सुक देती है। उप्योक्त बात को सुन करके द्रवित हो उठे। निश्चा ही साधू पुर्षो का रधय मक्खन के समान होता है। जैसे नवनीत की आग की आँच बिगल जाती है। उसी प्रकार साधू पुर्षो का रधय भी दूसरों के संताप से संतपत हो करके द्रवित हो जाता है। उस समय राजा ने दूतों से कहा। राजा बोले इन्हें देख करके मुझे बड़ी व्यथा हो रही है। मैं इन व्यथित प्राणियों को छोड़ करेके जाना नहीं चाता। मेरी समझ में सबसे बड़ा पापी वही है जो समर्थ होते हुए भी वेदना वरस्त जीवों का शोग दूर ना कर सके। यदि मेरे शरीर को छू कर बहने वाली वायू के सपर्स से ये जीव सुखी हुए हैं तो आप लोग मुझे उसी स्थान पर ले चलिए क्योंकि जो चंदन व्रक्ष की भाती दूसरों के ताप दूर करके उन्हें आलादित करते हैं तथा जो परोपकार के लिए स्वयम कष् वे ही पुण्यात्मा है शरीर में वे ही संते हैं जो दूसरों के दुखों का नाश करते हैं संसार में उन्हें ही संत माना जाता है जो परोपकार की भावना रखते हैं तथा पीडित जीवों की पीडा दूर करने के लिए जिन्होंने अपने प्राणों को तिनकों के समान न को ही सुख मिलता है वह स्वर्ग भी नरक के समान है अतह साधू पुरुष सधा दूसरों के सुख से जो है सुखी होते हैं यहां नरक में गिरना अच्छा प्राणों से यो वियोग हो जाना अच्छा किन्तु पीडित जीवों की पीडा दूर किये बिना एक शन भी सुख है राजन पापी पुरुष अपने कर्मों का ही फल भोगते हुए भयंकर नरक में पकाई जाते हैं जिनोंने दान हवन अथवा पुन्य तीर्थ में स्नान नहीं किया है मनुष्यों का उपकार तथा कोई उत्तम पुन्य नहीं किया है वेही परलोक में आने वाले गोर नरको में पकाई जाते हैं जिनका शील स्वभाव दूशी थे जो दुराचारी व्यभार में निंदित दूसरों की बुराई करने वाले एवं पापी है वे ही नरकों में पड़ते हैं पापी अपने मर्म भेदी वचनों से दूसरों का रदय विदिर्ण कर डालते हैं तथा जो परा तुम्हारा यहां ठहरना उचित नहीं है राजा ने कहा कि हे विष्णु दूदगन यदि मैं पुन्यात्मा हूं तो इस महाभयंकर यम्यात्ना मार्ग में केसे लाया गया मैंने कौन सा पाप किया है तथा किस पुन्य के प्रभाव से मैं विष्णु धाम को जाऊंगा तुमने कोई भी पुन्य यग्या अनुष्ठान अथ्वा यग्या वसिष्ठ अन्य का भोजन नहीं किया है इसलिए तुम्हें इस मार्ग से लाया गया है किन्तु लगातार तुमने तीन वर्सों तक गुरु की प्रेणा से वैशाक मास अमस में विधी पुर्वक प्रातास असनां किया है तथा महापापो और अतिपापो की राशी का विनाश करने वाले भक्त वत्सल विश्वेश्वर भगवान मदू सुदन की भक्ति पुर्वक पूजा की है यह सब पुन्यों का सार है केवल एक ही पुन्य से तुम देवताओं द्वारा पूजी ठोकर स्री वि जिनगारी पढ़ जाने से तिनकों की राशी भस्म हो जाती है उसी प्रकार वैशाक में प्रातह स्तनान करने से सारे मनुष्ट के जन्म जन्मांतर के एक-एक पाप जल करके भस्म हो जाते हैं और वहाप्रानी हरी भक्त पुरुष अतिपापों के समू से छुटकारा पाकर करके विष्णु पत को प्राप्त कर लेता है यह मराज कहते हैं कि ब्रह्मन तब दयासागर राजा ने उन जीवों के शोक से पीडित भगवान विष्णु के दूतों से विने पुर्वक कहा साध्यू पुरुष प्राप्त हुए आईश्वरे का गुणों तथा पुन्य का य परक्षा की जाए यदि मेरा कुछ भी पुन्य हो तो उसी के प्रभाव से ये नरक में पड़े हुए जीव निश्पाप होकर के स्वर्ग को चले जाए और इनकी जगह नरक में मैं निवास करूं राजा के एसे वचन को सुन करके स्री विष्णु के मनोहर दूत उनके सत्य और उदारता पर विचार करते हुए इस प्रकार बोले हे राजन इस दयारूप धर्म के अनुष्ठान से तुम्हारे संचित धर्म की विशेश वरद्दी हुई है तुमने वैशाक माह में जो इस्तनान किया है दान किया है जब किया है हवन किया है तपस्या किये तथा अनौ को प्राप्त करके भगवान विश्णु के धाम को प्राप्त कर लेता है एक और तब दान और यग्य आदी की शुप क्रियाएं और एक और विधी पुर्वक आच्रण में लाया हुआ व्रत यह वैशाक मास ही महान है हे राजन वैशाक माह के एक दिन का भी जो पुन् दान दया के समान कोई भी मित्र नहीं है पुन्य का दान करने वाला मनिश्य सदा लाग गुना पुन्य को प्राप्त करता है विशेस्तह तुम्हारी दया के कारण धर्म की अधिक व्रद्दी हुई है जो मनिश्य दुखित प्राणियों का दुख से उद्धार करता है वही स पुन्यात्मा है उसे भगवान नरैन के अंश को जानना चाहिए। हे वीर वेशाक मास की पुर्णिमा को तीर्थ में जाकर जो तुमने सब पापों को अनाश करने वाले दान इसनान आदी पुन्य किये हैं उसे विधिवत भगवान शीहरी को साक्षी बनाकर तीन बार प्रतिग्या करके इन पापियों के लिए दान कर दो जिसे ये नरक से निक और मोक्ष में भी प्राप्त नहीं कर पाता है है सोम्य तुम्हारी बुद्धी दया एवं दान में द्रड है इसे देख करके हम लोगों को भी उत्सा होता है राजन यदि तुम्हें अच्छा जान पड़े तो अब बिना विलंब किये इन्हें वह पुन्य प्रदान करो जो प्रतिग्या पुर्वक संकल्प करके उन पापियों के लिए अपने पुन्य को अरपन कर दिया वे साक मास के एक दिन के ही पुन्य का दान करने पर वे सभी जीव यम यातना से दुक्ष से मुक्त हो गए फिर अत्यंत हर्स से भर कर वे स्रेष्ट विमान पर बेट करके राजा की प्रसंसा करते हुए उन्हें प्रणाम करके स्वर्ग को चल दिये इस दान से राजा को विशेष पुन्यफल की प्राप्ती हुई मुनियों और देवताओं का समुदाय उनकी स्तुति करने लगा तथा वे जगदीश्वर भगवान स्रीहरी विश्णू के पार्सदो द्वारा अभिवन्दित हो करके उस परम पत को प्राप्त हुए जहां बड़े बड़े योगियों के लिए भी वह स्थान दुरलब माना जाता है हे दुश्रेष्ट यह वेशाक मास और पूर्णी मा का कुछ महात्म यहां हमने बताया है यह धन यश आयू तथा परम कल्यान को देने वाला होता है और इससे स्वर्ग तथा लक्षमी की भी प्राप्ती होती है इससे मनुष्य की सारी मनो कामनाएं पूर्ण हो जाती है और सारे पाप धो डालने वाला है माधव मास का यह महत्म भगवान माधव को अत्याधिक प्रिय है राजा महीरत का चरित्र और हम दोनों का सम्वाद सुन्णे पढ़ने तथा विधीपूरवक अनुमोधन करने से मनुष्य को भगवान की भक्ती प्राप्त होती है तथा क्लेशों का ना सोजाता है सूद्जी महराज के तेहें की धर्मराज की यह बात सुन करके वह ब्राह्मण उन्हें प्रनाम करके वहां से चला गया उसने भूतल पर प्रतिवर्स स्वयंतो वैशाक इस्तनान की विधी का पालन किया तथा दूसरों को भी वैसाग इस्तनान का पुन्य प्राप्त करवाने के लिए प्रेरित किया यह ब्राह्मन और यम का सम्वाध ही मेंने आप लोगों से सुनाया है और जो एकाग्र चित्त हो करके इस सम्वाध को सुनता है उसके सारे पाप नस्ट हो जाते हैं और उसको जीवन में सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ती हो जाती है तथा धर्म अर्थ का मोक्ष को प्राप्त करके अंत समय में वह भगवान के परंपद वेकुंठ लोग को प्राप्त कर लेता है पड्म पुराणां तरगत वेसाक इस्तनान महात्मयं महा स्री कृष्णार पनमस्तु हो बोलिये स्री कृष्ण चंद्र भगवान की जै वेकुंठ नारायन भगवान की जै लक्ष्मी नारायन भगवान की जै अच्चुतं केषवं राम नारायनम क्रिष्ण रामुदरं वाशुदवं हरे स्री धरं आधवं गोपिका वलभं स्री जानकी नायकम स्री राम चंद्रं भजे जानकी मनोहरं सर्वलोक नायकम स्री मुक्ति दायकम पुन्य नाम कीर्तनम स्री राम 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 नाम तायकम रामा कृष्णा वासुदेवा भक्ति मुक्ति दायकम बोले स्री लक्ष्मी नारायन भगवान की जै स्री व्रंदावन बिहारी लाल की जै गोपाल कृष्णा भगवान की जै भक्त जनो हमने आपको वैसाक माह की यह दिव्य और ग्यानमाई कथा सुनाई है इस ग्यानवर्धक कथा को आप अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा और कमेंड बाक्स में प्रभू का नाम अविश्य लिग दीजिएगा जिससे आपको अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दीजिएगा साथ ही यदि आपने अभी तक हमारे और आपके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद